तो इस कहानी के पिछले पार्ट में हम लोगों ने देखा था कि कैसे होन अपनी गर्लफ्रेंड जेई को फिर से पाने के लिए मेहनत करता है, जिसमें उसे काफ़ी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है, जिसमें उसकी मदद सुहयोन नाम की एक लड़की कर रही थी। लेकिन होन की मदद करते हुए उससे उससे प्यार होने लगता है और फिर होन को डॉक्टर मून जेई के बारे में कुछ और जानने को बोलता है। डॉक्टर मून होन से कहता है कि हमें जेई पर फिर से एक मेडिकल टेस्ट कराना होगा, क्योंकि उसके हिसाब से जेई की पहले वाली मेडिकल रिपोर्ट एक्यूरेट नहीं है और इसके लिए उन्हें जेई का सिटी स्कैन करवाना होगा, जिससे हमें पता चल जाएगा कि जेई साउथ कोरियन है या फिर वो नॉर्थ कोरिया की स्पाई एजेंट है। जेई का सिटी स्कैन करवाने में उनकी मदद हॉस्पिटल के एक मेंबर करता है, जिसकी मदद से जेई खुद का सिटी स्कैन करवाने के लिए मान जाती है। सिटी स्कैन के कंप्लीट होने के बाद डॉक्टर मून जेई की मेडिकल रिपोर्ट जो एक सिटी में मौजूद होती है, उसे होन को दे देता है। वहीं दूसरी तरफ़ जेई साउथ कोरिया के ऑफिसर जीन जो होन से बदला लेना चाहता है, उसे खुद के सिटी स्कैन के होने के बारे में बताती है। इस पर जिन उसे केयरफुल रहने को कहता है, क्योंकि उन लोगों के पास अब जेई की पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर मून जेई को अपने ऑफ़िस में बुलाकर उससे कहता है कि उन्हें शक है कि तुम नॉर्थ कोरिया की स्पाई एजेंट हो, इसीलिए उन्हें उसका सिटी स्कैन चेक करना होगा। ये देखकर जे उन पर गुस्सा करते हुए कहती है कि तुम मेरी परमिशन के बिना ये सब नहीं कर सकते, जिससे होन उसे संभालते हुए उसकी आँखों में देखने लगता है। उसकी आँखों में देखने पर होन को जेई अपनी गर्लफ्रेंड ही लगती है, लेकिन उसे अभी तक ये कंफर्म नहीं होता कि ये जेई उसकी गर्लफ्रेंड है या नहीं। और तभी वहाँ पर हॉस्पिटल के चेयरमैन मिस्टर चोई वहाँ पर आकर इनको जेई की नई मेडिकल रिपोर्ट चेक करने से रोक देता है और उनसे कहता है कि वो किसी के मर्ज़ी के बगैर उनकी मेडिकल रिपोर्ट नहीं देख सकते। लेकिन होन ज़बरदस्ती करते हुए जेई की रिपोर्ट देखता है, जिसे देखकर होन शौक हो जाता है, क्योंकि जेई के पास दो किडनी होती है। मतलब जे उसकी गर्लफ्रेंड नहीं है, क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड के पास सिर्फ़ एक ही किडनी थी। इन सबसे जे काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड होकर उस ऑफ़िस से चली जाती है। जे के पीछे पीछे चेयरमैन मिस्टर चोई आकर उससे रिक्वेस्ट करता है कि इस बारे में वो किसी से भी कंप्लेन ना करे। तभी उसके पास होन और डॉक्टर मून आते हैं, जो उससे इस हरकत के लिए माफ़ी मांगते हैं। जे उनको माफ़ करते हुए उनकी रिक्वेस्ट को मान जाती है कि वो उनके बारे में किसी से कंप्लेन नहीं करेगी, जिसके बाद होन अपने क्लिनिक में वापस आ जाता है। होन के पास मिस्टर चोई आता है, जो होन से कहता है कि वो कुछ दिनों में नॉर्थ कोरिया जाएगा और उसकी रियल गर्लफ्रेंड जेई को ढूंढकर उसके पास ले आएगा। यहाँ पर हमें पता चलता है कि मिस्टर चोई होन के डैड चियोल का फ्रेंड है, जो जेई को ढूँढने में होन की मदद कर रहा है और उसी ने ही लिम्ब को जेई की फुटेज दी थी, जिसमें वो नॉर्थ कोरिया के कैंप में मौजूद थी।
मिस्टर चोई जेई को साउथ कोरिया लाने ही वाला था, लेकिन वो अपने मिशन में कामयाब नहीं हो पाए, क्योंकि उसके उस कैंप पर पहुँचने से पहले ही जेई वहाँ से जा चुकी थी और उन्हें तो अभी ये भी मालूम नहीं है कि असल में जेई है कहाँ। लेकिन अब होन मिस्टर चोई से कुछ सुनना नहीं चाहता। तभी मिस्टर चोई होन को उसके डैड चियोल के बारे में बताते हैं कि कैसे उन्हें नॉर्थ कोरिया भेजा गया था। चियोल ने डॉक्टर ओ के हॉस्पिटल में कुछ गड़बड़ी पकड़ी थी, जिसका सच चियोल पूरी दुनिया को बताने वाले थे। इस बारे में चियोल ने मिस्टर चोई को भी बताया। इस पर मिस्टर चोई चियोल से कहते हैं कि हर किसी इंसान से अपनी ज़िंदगी में कुछ न कुछ गलती होती ही है। इस पर चियोल उनसे कहता है कि यहाँ पर डॉक्टर गलती कैसे कर सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर के हाथों में तो पेशेंट्स की जान होती है। मिस्टर चोई रियलाइज़ करते हैं कि चियोल अपने इस डिसीज़न पर टिका हुआ है। इस पर मिस्टर चोई अपनी ज़िम्मेदारी लेते हुए मानते हैं कि उसके अंडर में ही इस हॉस्पिटल में गलतियाँ हो रही है, लेकिन अब चियोल के बारे में कहीं से डॉक्टर ओ को भी मालूम पड़ जाता है। अपने हॉस्पिटल को खतरे में देख चियोल को अपने रास्ते से हटाने के लिए डॉक्टर ओ साउथ कोरिया के नेशनल डिफेंस कम्युनिटी के एक मेंबर की मदद से चियोल को ये कहकर नॉर्थ कोरिया भेज देते हैं कि उनकी कंट्री को एक सर्जरी के लिए उनकी ज़रूरत है। फिर चियोल और उसके बेटे होन को नॉर्थ कोरिया भेज दिया गया था, लेकिन ऑपरेशन होने के बाद चियोल और होन को नॉर्थ कोरिया से वापस आने नहीं दिया जाता, इसीलिए होन की सलामती के लिए चियोल को अपनी लाइफ गंवानी पड़ी। और इस बारे में तो मिस्टर चोई को भी पता नहीं चल पाया कि अब उनके दोस्त चियोल के साथ ऐसा हो गया। इसके बाद मिस्टर चोई होन से कहता है कि मुझे तुम्हारे डैड की बॉडी तो नहीं मिल पाई, लेकिन उनके कुछ सामान उसके पास पड़े हुए हैं। ऐसा कहते हुए मिस्टर चोई उनके डैड का सामान उसे दे देते हैं। इस पर होन उन्हें थैंक्स कहता है और उनसे सवाल पूछता है कि डॉक्टर ओ के हॉस्पिटल की गलती की वजह से किसका नुकसान पहुँचा है। मिस्टर चोई उसे बताते हैं कि उनकी इस गलती में एक बच्चा अनाथ हो चुका था, जिसके पेरेंट्स हॉस्पिटल की गलती की वजह से मर गए और उस बच्चे को अमेरिका में मौजूद एक कपल ने एडॉप्ट कर लिया था। इस पर होन मिस्टर चोई से कहता है कि आप अब अमेरिका जाकर उस बच्चे से उसे अनाथ करने के लिए माफ़ी मांगो, जिसके बाद होन वहाँ से ये कहते हुए चला जाता है कि वो जेई को खुद ही ढूंढ लेगा। वहीं दूसरी तरफ़ सु है उनके डैड डॉक्टर ओ उसे और जून को डिनर पर बुलाकर उनसे उनकी शादी के लिए उनके फ्यूचर प्लान्स पूछते हैं। इस पर सुहयोन डॉक्टर ओ को बताती है कि वो जून को पसंद तो करती है, लेकिन उसे अभी थोड़ा और टाइम चाहिए, जिसके बाद वो ऐसा कहते हुए वहाँ से चली जाती है और होन के बारे में सोचने लगती है, जिससे हमें आइडिया लग सकता है कि उसे होन पसंद आने लगा है। सुहयोन को ऐसे जाते हुए देख जून का शक उसके और होन के रिश्ते पर और गहरा हो जाता है। अगले दिन उस हॉस्पिटल में एक हंगामा हो जाता है, जो वही लेडी क्रिएट करती है जिसे होन ने ऑपरेशन करके उसके और उसके जुड़वा बच्चों को बचाया था।
वो लेडी उन्हें बताती है कि वो अपने बच्चों के साथ सुसाइड कर लेगी, क्योंकि उनका हॉस्पिटल उससे उसके बिल पे करने को मजबूर कर रहा है, लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं है और अगर वो ऐसा नहीं करती तो उसे और उसके बच्चों को हॉस्पिटल से बाहर कर देंगे और ऐसा होने पर उसके बच्चे ज़िंदा नहीं बच पाएँगे। तब हुन जे से इस लेडी के जुड़वा बच्चों के बारे में पूछता है कि इन दोनों बच्चों को क्या हुआ। इस पर जे उसे बताती है कि इन बच्चों के हर ट्यूब में होल है और अगर इनका ऑपरेशन सही टाइम पर नहीं किया गया तो इनकी मौत भी हो सकती है। तभी हुन के पास सोहून के स्टेप ब्रदर सैंग जो इस हॉस्पिटल का मैनेजर होता है, वो हुन से उस लेडी को पुलिस के हवाले करने को बोलता है। इस पर हुन सैंग से कहता है कि उस लेडी के बच्चे को ऑपरेशन की सख्त ज़रूरत है, लेकिन सैंग उसकी बात नहीं मानता क्योंकि उसे उस लेडी से पैसे निकलवाने थे। तभी सुहयून हुन को बुलाती है क्योंकि उन दोनों बच्चों में से एक बच्चे को ब्रीथिंग प्रॉब्लम होने लगती है, जिस वजह से वो सांस नहीं ले पा रहा था। जब हुन उस बच्चे को देख रहा होता है, तब सुहयून सैंग को गेट के बाहर रोक कर रहती है ताकि वो उस बच्चे को बचाने में कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट करे। हुन उस बच्चे को सीपीआर देकर उसकी सांस चालू करवा देता है, जिससे उसका हार्ट पंप होने पर वो बच्चा बच जाता है। हुन ने एक बार फिर अपने सच्चे डॉक्टर होने का फ़र्ज़ निभाया, जिससे एक बच्चा अपनी माँ की गोद में फिर से आ सका। वहीं दूसरी तरफ़ इस हॉस्पिटल के मैनेजमेंट के साथ डॉक्टर ओ की साउथ कोरिया के प्राइम मिनिस्टर जैंग से मीटिंग होती है। जैंग उन्हें बताता है कि उसे हार्ट सर्जरी की ज़रूरत है, इसीलिए उसे स्किल्ड डॉक्टर की टीम चाहिए, जिनसे जैंग अपने हार्ट का ऑपरेशन करवा सके। प्राइम मिनिस्टर जैंग के ऑपरेशन के लिए डॉक्टर ओ दो टीम को सिलेक्ट करती है, जिन टीम का लीडर जून और होन होंगे, जिनके बीच एक कंपटीशन होगा और जो भी टीम उस कंपटीशन को जीतेगा, वो प्राइम मिनिस्टर जैंग का ऑपरेशन करेगा। दूसरी तरफ़ होन को पता लगता है कि जैंग, जिसका उसकी टीम को ऑपरेशन करने के लिए कंपटीशन करना है, ये वही आदमी है जिसने डॉक्टर ओ के साथ मिलकर होन और उसके डैड की लाइफ बर्बाद की थी, जिससे होन को गुस्सा आ जाता है और वो मिस्टर चोई को प्राइम मिनिस्टर जैंग की सर्जरी करने को मना कर देता है कि वो जैंग की हार्ट सर्जरी नहीं करना चाहता, जिसके बाद होन जून के पास जाकर अपनी हार मान लेता है। लेकिन थोड़ी देर के बाद होन जैंग का ऑपरेशन करने के लिए एक शर्त पे मान जाता है और इस शर्त में बात ये होती है कि वो कंपटीशन में भाग तभी लेगा जब उस लेडी के ट्विंस बच्चे जिनकी होन ने जान बचाई थी, उन्हें हॉस्पिटल फ्री में ट्रीटमेंट देगा। उसकी ये बात हॉस्पिटल के मैनेजमेंट को मानना पड़ता है, जिसमें उन्हें उन जुड़वा बच्चों का फ्री में ऑपरेशन करवाना होगा। थोड़ी देर बाद होन हॉस्पिटल के ही टॉयलेट में मौजूद जैंग को अपना गुस्सा दिखाता है, जिसमें वो उससे बताता है कि तुम्हारी वजह से ही मुझे मेरे डैड को खोना पड़ा और होन उसे धमकी देता है कि मैं ही तुम्हारी सर्जरी करूँगा, जिसमें तुम ज़िंदा नहीं बच पाओगे। जैंग के सिक्योरिटी को प्राइम मिनिस्टर के लिए खतरे का आभास हो जाता है, जिससे वो उस टॉयलेट का गेट तोड़ने लगते हैं। जैंग होन को बताता है कि मैंने ही तुम्हें अपना ऑपरेशन करने के लिए चुना है, जबकि मुझे मालूम है कि तुम मुझे मारना चाहते हो।
और अगर तुम जून से कंपटीशन में नहीं जीत पाए तो जय को तकलीफ़ पहुँच सकती है, जिसके बाद हुन जय के पास जाता है और उससे कहता है कि हम सच में एक कपल है। जय को देखकर हमें पता चलता है कि वो हुन को कुछ बताना चाह रही है, लेकिन उस पर जीन ने नज़र बनाई रखी होती है, इसीलिए वो उससे कुछ कह नहीं पाती। मिस्टर चोई हुन को बताते हैं कि इस हॉस्पिटल के गलती की वजह से जिस बच्चे ने अपने पेरेंट्स को खोया था, जिसे अमेरिकन कपल ने एडॉप्ट किया था, वो असल में जून ही है, जो डॉक्टर ओ के साथ काम कर रहा है। फिर यहाँ पर हमें पता चलता है कि जब नॉर्थ कोरिया से भागते हुए हुन के हाथ से जई नदी में गिर गई थी, तब जई को नॉर्थ कोरियंस ने उसे वहाँ से बचाकर एक कैंप में डाल दिया था। और जब मिस्टर चोई उसे लेने वाले थे, तब तक जीन होन से बदला लेने के लिए जई को उस कैंप से ले जा चुका था। जीन का मकसद जई को प्राइम मिनिस्टर जैंग का ऑपरेशन करने के लिए उसे वहाँ पहुँचाना था, लेकिन उसका मेन प्लान क्या है ये हमें अभी तक नहीं मालूम पड़ा। कुछ समय बाद जीन जय को बताता है कि उससे प्राइम मिनिस्टर जैंग ने होन की मॉनिटरिंग करने के लिए मना करा है, क्योंकि उन्होंने अपने ऑपरेशन के लिए जून की टीम को चुना है और वो तुम्हें जून की टीम में जाने को कह रहे हैं ताकि उनके ऑपरेशन के वक्त तुम वहाँ मौजूद रहो। दूसरी तरफ़ जैंग का राइट हैंड टाई जैंग को समझा नहीं पा रहा है कि जैंग को अब करना क्या चाहिए। डॉक्टर्स की दोनों टीम कंपटीशन के लिए अपनी अपनी तैयारियाँ करने लगती है। जून की टीम में मौजूद डॉक्टर उन जून को उसके बॉयफ्रेंड को उसकी टीम में उसे फ़र्स्ट असिस्टेंट के तौर पर उसे लेने को बोलती है, लेकिन जून उसे मना कर देता है क्योंकि उसकी टीम में फ़र्स्ट असिस्टेंट सोहयोन होती है। सोहयोन सर्जरी की प्रैक्टिस करने के लिए होन से मदद मांगती है, जिससे होन उसे सर्जरी की प्रैक्टिस करवाने लगता है। जिनको दूर से प्रैक्टिस करते हुए देख रहे जय और जून को उनको एक दूसरे के पास में खड़े देख जलन हो रही होती है। सोहयोन के जाने के बाद जय होन के पास आती है और उससे इस कंपटीशन में अपना हंड्रेड परसेंट लगाने को बोलती है ताकि वो जीत जाए। लेकिन हुन जय से अपसेट होकर उससे कहता है कि वो एक मतलबी लड़की है, जिसके लिए अपने पेशेंट की जान से ज़्यादा पैसे ज़रूरी है। हुन की इन कड़वी बातों को सुनकर जय वहाँ से रोते हुए चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ़ जून सोहयोन को बताता है कि उसने फ़र्स्ट असिस्टेंट की पोस्ट से उसे हटाकर डॉक्टर ओन के बॉयफ्रेंड को रख लिया है, क्योंकि जून को हुन और सोहयोन के साथ में देखकर काफ़ी बुरा लगा है। सोहयोन को जून पर विश्वास नहीं होता कि वो उस पर कभी ऐसे सवाल उठाएगा, जिससे अपसेट होकर सोहयोन अपने ऑफ़िस में जाकर रोने लगती है, क्योंकि उसका बॉयफ्रेंड जून उसे एक अच्छा डॉक्टर नहीं समझता। सोहयोन को परेशान देखकर हुन उसके पास आता है और उसे अपनी टीम की फ़र्स्ट असिस्टेंट की पोस्ट पर आने के लिए हाथ बढ़ाता है। वहीं दूसरी तरफ़ जीन जय के साथ कहीं जा रहा होता है। जीन जय को बताता है कि वो प्राइम मिनिस्टर के कहे अनुसार नहीं चलने वाले, इसीलिए हमें अपने पुराने प्लान पर वापस आना होगा। और ये प्लान क्या है, ये हमें आगे जाकर मालूम पड़ेगा, जिसके कुछ देर बाद वो प्राइम मिनिस्टर जैंग के राइट हैंड टाई के पास पहुँचते हैं। टाई उन दोनों को बताता है कि जय प्राइम मिनिस्टर जैंग की सर्जरी करेगी।
जिसके लिए उसे उनकी डिसाइड की हुई टीम में जाना होगा। लेकिन जय उसे मना कर देती है कि वो उसका कहना नहीं मानेगी। इस पर टई जई पर गन तान देता है और जैसे ही वो उसका ट्रिगर दबाने वाला होता है तो जय टई पर ही उसकी गन तान देती है। टई के लोग जई पर भी गन तान देते हैं। तभी वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर जैंग आता है और जय से कहता है कि अगर जय अपनी सच्चाई बता दे तो हम लोग जय के साथ उसके ही प्लान पर काम करेंगे। इस पर जय उनके गार्ड्स को वहाँ से जाने को बोलती है। गार्ड्स के जाने के बाद जय अपनी असल सच्चाई बताती है कि वो होन की ही बचपन की असली गर्लफ्रेंड है। होन ने जो उसका किडनी ट्रांसप्लांट किया था, उसका कट का निशान उसने छुपा दिया था, जिससे उसकी सच्चाई आज तक किसी को नहीं मालूम पड़ी। उसकी सच्चाई जानकर जैंग को होन के लिए अफसोस होने लगता है, जिसके बाद प्राइम मिनिस्टर जैंग जई के ही प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए मान जाता है, जिसमें होन और उसकी टीम ही जैंग का ऑपरेशन करेंगे। जब जई वहाँ से जा रही होती है, तभी उसे जीन आकर बताता है कि अगर होन उस कंपटीशन को नहीं जीत पाया तो होन की और तुम्हारी तुम दोनों की जान जाने का खतरा होगा। अगले दिन कंपटीशन स्टार्ट हो जाता है, जिसमें उन दोनों टीम को ट्विन बच्चों में से एक बच्चे दिए जाएँगे और जो सबसे पहले ऑपरेशन खत्म करके बच्चे को बचाएगा, वो इस कंपटीशन को जीत जाएगा। जून और उसकी टीम बच्चे को अनेस्थीसिया देकर उसका ऑपरेशन चालू कर देते हैं, लेकिन हुन की टीम अभी तक ऑपरेशन चालू नहीं कर पाती। इस पर डॉक्टर मून हुन से उसके ऑपरेशन में देरी होने का कारण पूछती है। हुन उसे बताता है कि उनकी अनेस्थेसिस्ट जई अभी तक आई नहीं है, जिससे वो बहुत जल्दी हार भी सकते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर जई आती है और उसके आते ही ये लोग ऑपरेशन चालू कर देते हैं। इस ऑपरेशन को सक्सेसफुल बनाने के लिए उनकी टीम के पास सिर्फ़ 45 मिनट ही होते हैं, जिस टाइम फ्रेम में अगर हुन की टीम ऑपरेशन पूरा नहीं कर पाई तो बच्चे की जान जा सकती है। लेकिन कुछ देर बाद जब हुन की टीम के पास 9 मिनट का ही टाइम बचा होता है, तभी टाइम के प्रेशर में आकर सुहयोन से एक गलती हो जाती है, जिसमें वो उस बच्चे की एक ब्लड वेसल काट देती है। सुहयोन को पैनिक में आता देख हुन उसे डांटने की बजाय उसे शांत रखने की कोशिश करता है, ताकि वो सर्जरी कंप्लीट कर सके। जय को जीन की वार्निंग याद आने लगती है, जिससे जीन ने जय को कल रात बताई थी कि अगर होन कंपटीशन नहीं जीत पाया तो होन के साथ जय की जान को भी खतरा है। लेकिन होन की टीम के सर्जरी कंप्लीट करने से पहले ही जून की टीम सर्जरी कंप्लीट करके अपना कंपटीशन जीत जाती है। अब होन और उसकी टीम कंपटीशन हार चुकी थी, लेकिन वो फिर भी पैनिक करे बगैर सर्जरी आगे बढ़ाकर सक्सेसफुल उस बेबी की जान बचा लेते हैं, जो उनके लिए कंपटीशन से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। उन उस कंपटीशन को हार चुका था, इसीलिए जीन ने डिसाइड कर लिया था कि वो होन और जय को मार डालेगा। इसीलिए जब जैन होन के पास जाकर उसे शूट कर रहा होता है, तभी जय होन को जीन के पास से खींचकर उसे अपने सच बताने लगती है। लेकिन जय को अपने बारे में होन को बताने से पहले ही वहाँ पर एक अनाउंसमेंट होती है, जिसमें सारे डॉक्टर्स को तुरंत आईसीयू सेक्शन में बुलाया जाता है।
जहाँ पर जून की टीम ने ट्विन ब्रदर्स में से एक बच्चे को ऑपरेशन किया था, उस बच्चे को उसके हार्ट में कुछ प्रॉब्लम होने लगती है, जिससे उस पर जान का खतरा और ज़्यादा मंडराने लगता है। इसीलिए उस बच्चे के लिए डॉक्टर्स को उसका एक और ऑपरेशन करना होगा, जिसका मतलब ये है कि जून इस कंपटीशन को हार चुका है, जिसके बाद उस बच्चे को बचाने के लिए हुन और उसकी टीम उस बच्चे का ऑपरेशन करने के लिए तैयारियाँ करने लगती है। लेकिन हुन को जून रोक देता है और उससे कहता है कि वो उस बच्चे से दूर रहे, क्योंकि वो उसका पेशेंट है, इसीलिए वो ही उस बच्चे का ऑपरेशन करेगा। जून उस बच्चे का ऑपरेशन सक्सेसफुल कर उसे बचा लेता है, लेकिन अब वो अपना कंपटीशन हार चुका था। जून के हारने पर डॉक्टर ओ काफ़ी अफसोस करते हैं, इसीलिए डॉक्टर ओ को अब हुन से पीछा छुड़ाना है। लेकिन जब तक हुन प्राइम मिनिस्टर जैंग की सर्जरी नहीं कर देता, तब तक डॉक्टर ओ को हुन को अपने पास ही रखना होगा। दूसरी तरफ़ जेई जीन के पास जाती है और उसे डांटने लगती है, क्योंकि अगर जीन हुन को मार देता तो उनका मिशन खतरे में आ सकता था। लेकिन जीन उसकी बात नहीं मानता और उससे कहता है कि वो ही डिसाइड करेगा कि वो हुन को मारेगा कि नहीं। उधर हुन जे को ढूँढने की काफ़ी कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो उसे नहीं ढूंढ पाता। तभी हुन को जेई हॉस्पिटल से बाहर निकलते हुए दिखती है, इसीलिए वो अपने ट्रक से उसका पीछा करने लगता है। लेकिन जेई तो खुद हुन की क्लिनिक आई होती है, इसीलिए जेई से बात करने हुन अपने क्लिनिक जाकर जेई से मिलता है। जेई उसे बताती है कि वही उसकी बचपन की गर्लफ्रेंड जेई है। ये सुनकर हुन बहुत खुश हो जाता है, लेकिन उससे ये पूछता ही नहीं कि जई ने उससे झूठ क्यों बोला। हुन को इन सब बातों से फ़र्क नहीं पड़ रहा था, क्योंकि उसे उसकी गर्लफ्रेंड अब सालों इंतज़ार करने के बाद मिली थी। और फिर दोनों किस करते हुए एक दूसरे के फिर से मिलने पर सेलिब्रेट करते हैं, जिसके अगले दिन हुन और जई दोनों साथ में अपना टाइम स्पेंड करते हैं। जब दोनों एक पॉट पर होते हैं तो हुन जई को बताता है कि अब हम दोनों इस कंट्री को छोड़कर बाकी की ज़िंदगी साथ में बिताएँगे। लेकिन कंट्री छोड़ने से पहले जिन और उसके आदमी उसे पकड़ लेते हैं। जिन हुन को अपनी आइडेंटिटी बताता है कि वो उसके साथ ही काम करने वाला नॉर्थ कोरिया का एक ऑफिसर था और हुन के कारण ही उसे उसके देश से निकाल दिया गया, जिसका बदला वो ज़रूर लेगा। जब हुन उसकी बातों को सुनकर उसे पहचान रहा होता है, तभी जीन का ही आदमी हुन पर एक रॉड से हमला करके उसे बेहोश कर देता है। फिर जब हुन को होश आता है तो वो खुद को एक कुर्सी पर बंधा हुआ पाता है। हुन के सामने ही जिन जई को लाकर जई को टॉर्चर करते हुए उसके कपड़े फाड़ने लगता है। हुन जिन को ऐसा करने के लिए मना करता है। उसके कहने पर जिन जई को दूसरे कमरे में भेजने के बाद उनके बाल पकड़ता हुआ उससे कहता है कि तुम ही प्राइम मिनिस्टर जैंग की सर्जरी करोगी और किसी को भी जई के बारे में बिल्कुल भी नहीं बताओगी और अगर उसने ऐसा नहीं किया तो वो जई को मार डालेगा।
जिसके बाद जीन हून के सर पर वार करके उसे फिर से बेहोश कर देता है। हून के बेहोश होते ही इस सीरीज़ का पार्ट टू भी यहीं पर खत्म होता है। हून की भी किस्मत कितनी बुरी है। अपनी गर्लफ्रेंड जे से मिलने के बाद जे उससे फिर से दूर हो जाती है। जे को फिर से पाने के लिए हून को प्राइम मिनिस्टर जैंग का ऑपरेशन करना होगा। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या हून जे से फिर मिल पाएगा? और अगर हून और जय मिल भी जाते हैं तो सोहे उनके दिल में जो हून के लिए अरमान जागे थे, उसका क्या होगा? ये सब जानने के लिए आपको इस वीडियो का थर्ड पार्ट ज़रूर देखना चाहिए, जिसे मैं आप लोगों के लिए बहुत ही जल्द एक्सप्लेन कर दूँगा। वैसे दोस्तों, अगर आप ऐसे एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी को सुनना चाहते हो तो वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके उसे ज़रूर से देख लेना और इस वीडियो के सेकंड पार्ट के लिए मुझे कमेंट में बता देना। सो वेल गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.